हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है study point यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to study point. और आज के इस पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे Reasoning के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए, maths, reasoning, science, current affair, GK की प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया गया है। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख मराठियों, एशियाई और भारतीयों के बीच संबंध दर्शाता है? देखिए, अगर Reasoning के टॉपिक की बात की जाए तो उसमें इस टॉपिक से एक क्वेश्चन ज़रूरी पूछा जाता है Reasoning में, जिसमें आपको वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आए भी हैं। ध्यान से देखिए, इसमें मराठी, एशियाई और भारतीयों के बीच में कौन सा संबंध दर्शाता है, इन चारों में से देखिए ज़रा ध्यान से आपको देखना होता है। बस आपको देखना होता है कि रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना होता है इसमें कि कौन किससे संबंधित है। देखिए, मराठी क्या होंगे? मराठी होंगे भारतीय, और भारतीय किस कॉन्टिनेंट में आते हैं? ये कहलाते हैं एशियाई। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, फिर से मैं बता देती हूँ, मराठी भारतीय होते हैं और एशियाई में आए थे। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, आसान क्वेश्चन था। इस तरह का एक क्वेश्चन अभी हम लोग और देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है में से कौन सा आरेख इंजीनियर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर और केमिकल इंजीनियर के बीच संबंध दर्शाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं और ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए, सबसे पहले आपको बताना है, देखिए इंजीनियर, मान लीजिए इंजीनियर है ये, एक सेकेंड, हाँ इंजीनियर। देखिए इंजीनियर में कई टाइप के होते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो गया, केमिकल हो गया, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया। तो यहाँ पे जो इस इंजीनियर में, इसमें इंजीनियर में केमिकल इंजीनियर भी आ जाएगा और सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ठीक है। और ये दोनों आपस में रिलेटेड नहीं होते हैं। देखिए सॉफ्टवेयर इंजीनियर और केमिकल इंजीनियर आपस में रिलेटेड नहीं होते हैं, इसलिए इसको अलग-अलग इसमें बताया गया है, इंजीनियर, केमिकल इंजीनियर और सॉफ्टवेयर इंजीनियर, जो कि हमारा ऑप्शन ए में साफ-साफ दिख रहा है। तो चलिए हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन है, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए एक पुरुष ने कहा, वह मेरे बेटे के भाई की माँ की बेटी की बेटी है। उस लड़की का उस व्यक्ति से क्या रिश्ता है? भांजी, पोता या नाती, बहू या पोती। देखिए इस तरह के क्वेश्चन में आप डायग्राम बना के बता सकते हैं, प्लस माइनस वाला जो होता है बस उससे आपका टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा। इसको आप ऐसे देखिए, जब भी ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन आए तो उसमें जो है आप अपने से रिलेट करके क्वेश्चन को सॉल्व किया करेंगे तो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा और गलत भी नहीं होगा। फिर से देखिए, एक लड़की की ओर इशारा करते हुए एक पुरुष ने कहा, मान लीजिए वो पुरुष आप हैं, ठीक है, वो पुरुष आप हैं। एक लड़की की ओर इशारा करते हुए पुरुष ने कहा, वह मेरे बेटे की भाई की माँ के बेटी की बेटी है, उस लड़की का उस व्यक्ति से उस उस लड़की का उस व्यक्ति से यानी कि आपसे क्या संबंध है। देखिए सबसे पहले लड़की को इशारा करते हुए पुरुष ने कहा, पुरुष मान लीजिए आप हैं, आपने कहा वह मेरे बेटे, ठीक है, के भाई, बेटे के भाई मतलब आपका बेटा ही हुआ, कि माँ यानी कि आपकी पत्नी के बेटी, पत्नी की बेटी आपकी बेटी हुई की बेटी है, यानी कि बेटी की बेटी आपकी क्या कहलाएगी, आपकी बेटी की बेटी क्या कहलाएगी, क्या कहलाएगी, पोती कहलाएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। फिर से देखिए, पुरुष आप हैं, आपके बेटे के भाई आपका बेटा हुआ, बेटे की माँ आपकी पत्नी हुई, पत्नी की बेटी आपकी बेटी हुई, यानी कि बेटी की बेटी आपकी पोती हुई। यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए मैथ्स, Reasoning और साइंस की प्लेलिस्ट बनी हुई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया गया तो उन वीडियोस को ज़रूर देखेगा और Reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो उन वीडियोस को भी आप ज़रूर देखेगा। जैसे कि डाइस के क्वेश्चन को trick के माध्यम से बताया गया तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखेगा, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में गलत संख्या ज्ञात करें। ठीक है, सीरीज़ जो दी हुई है यहाँ पर, इसमें कौन सा गलत है ये आपको बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने दिया हुआ है। क्या दिया हुआ, एक हज़ार एक, आठ हज़ार एक, सत्ताईस हज़ार एक, तिरसठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे और एक सौ पच्चीस हज़ार, सॉरी एक लाख पच्चीस हज़ार एक। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा गलत है। आप इसको ऐसे नहीं सॉल्व करेंगे कि यहाँ पे एक है, यहाँ पर एक है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक नहीं है और यहाँ पे एक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। पहले हम लोग इसको देखते हैं, एक हज़ार एक, इसको कैसे लिखेंगे, दस का क्यूब प्लस वन, दस का क्यूब प्लस वन क्या होता है, एक हज़ार एक। नेक्स्ट क्या हुआ, आठ हज़ार एक, यानी कि बीस का क्यूब प्लस एक, बीस का क्यूब प्लस एक क्या होगा, ये होगा आठ हज़ार एक। नेक्स्ट कौन सा है, सत्ताईस हज़ार एक, यानी कि तीस का क्यूब प्लस वन, तो ये क्या होगा, सत्ताईस हज़ार एक। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे, तिरसठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो ये चालीस का क्यूब प्लस वन नहीं है, ठीक है, ये क्या है, ये है चालीस का क्यूब माइनस वन, ठीक है, चालीस का क्यूब माइनस वन, ये हो जाएगा तिरसठ नौ सौ निन्यानवे। लास्ट वाला क्या दिया हुआ है, एक सौ पच्चीस ज़ीरो ज़ीरो एक, यानी कि ये किसका है, पचास का क्यूब प्लस वन। जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि ये था आपका दस का क्यूब प्लस वन, ये क्या था बीस का क्यूब प्लस वन, ये क्या था तीस का क्यूब प्लस वन, बट ये क्या था चालीस का क्यूब माइनस वन, और ये क्या था पच्चीस का पचास का क्यूब प्लस वन। सभी प्लस में थे बट ये वाला जो था माइनस में था, तो ये संख्या हमारी गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, जो कि संख्या गलत है। ठीक है, बाकी सभी क्यूब प्लस वन है, यहाँ पे भी क्यूब प्लस वन है, यहाँ पे भी क्यूब प्लस वन है, बट यहाँ पे क्यूब माइनस वन है, that why that's why ये हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में लुप्त अक्षर की पहचान करना है आपको। क्या दे रखा है यहाँ पे, dash B A C dash A C dash A C B dash dash B A. आपको बताना है कि यहाँ पे जो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दिया हुआ है यहाँ पे क्या क्या अक्षर आएगा। इस तरह क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होता है, सबसे पहले आपको यहाँ पे टोटल अक्षर कितने दिए हुए हैं गिन लेना होता है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। ठीक है, पंद्रह टोटल अक्षर है। तो आपको इसमें ग्रुप में डिवाइड करना पड़ता है, फ्रैक्शन करना होता है, या तो तीन का ग्रुप बनाए, या तो पाँच का, या तो एक का, या पंद्रह का। तो ऐसा नहीं होगा, जब भी पंद्रह अक्षर दिया रहे तो आपको हमेशा तीन का ग्रुप बनाना होता है। ठीक है, तीन का ग्रुप आपको बना लेना है, यानी कि यहाँ पे एक ग्रुप, उसके बाद वन टू थ्री यहाँ पे एक ग्रुप, वन टू थ्री यहाँ पे एक ग्रुप, फिर यहाँ पे एक ग्रुप। ठीक है, अब आपको बताना है कि क्या क्या यहाँ पे फिल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पे आप लिखिए सी, यहाँ पे आप लिखिए बी, यहाँ पे भी आप लिखिए बी, यहाँ पे आप लिखिए ए, और यहाँ पे क्या लिखिए सी, यानी कि ये सी बी ए हो गया, ये क्या हो गया सी बी ए, यानी कि हर एक में ए बी सी आना ही आना है। ठीक है, हर एक में ए बी सी आना ही है, चाहे इधर उधर हो जाए। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, यानी कि यहाँ पे बी ए है बट क्या नहीं है, यहाँ पे सी नहीं है। ठीक है, यहाँ पे सी ए है, क्या नहीं है, बी नहीं है। यहाँ पे सी ए, सी ए है, क्या नहीं है, बी नहीं है। यहाँ पे सी बी है, क्या नहीं है, ए नहीं है। और यहाँ पे बी ए है, क्या नहीं है, सी नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी बी, आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी बी बी ए सी, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। बस आपको क्या करना होता है, सारे अक्षर यहाँ पे गिन लेने होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग ग्रुप बना लेना होता है, फिर आपको पहचानने होते हैं अक्षर। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। ठीक है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात करना है आपको। चार ऑप्शन आपके सामने यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है, five three four two twelve six five two three eighteen five two two nine question mark. आपको बताना है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे क्या आएगा। यहाँ पे दिया है पाँच तीन चार, यानी कि पाँच तीन चार दो के साथ क्या किया गया कि यहाँ पे बारह आ जाए। मान लीजिए चलिए इसको हम प्लस कर देते हैं, पाँच तीन आठ, आठ तीन आठ चार बारह, बारह दो चौदह, यानी कि चौदह में से अगर माइनस टू करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा बारह। ठीक है, तो बट हम लोग देखते हैं क्या ये पैटर्न यहाँ पे भी फॉलो होता है कि नहीं, यानी कि पाँच छः ग्यारह, ग्यारह प्लस दो तेरह, तेरह प्लस तीन सोलह, तो सोलह माइनस दो चौदह होता है। तो यहाँ पे ये वाला पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है, तो हमें किसी और तरह से हमें नेक्स्ट इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। प्लस करने पर नहीं आया है, अब हम लोग क्या करते हैं, पाँच को तीन से कर देते हैं मल्टीप्लाई, पाँच से पंद्रह, पंद्रह को चार से कर देते हैं, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन तक पंद्रह चौके साठ, साठ को हम लोग दो से कर देते हैं तो एक सौ बीस, एक सौ बीस को हम दस से भाग देंगे तो आ जाएगा हमारा बारह। तो इस तरह हम लोग इसमें नेक्स्ट इस पैटर्न को नेक्स्ट वाले में फॉलो कराते हैं, देखते हैं फॉलो होता है या नहीं। फाइव को छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीस होगा, तीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ होगा, साठ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ गुणे तीन एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में दस से भाग देंगे, एक सौ अस्सी में दस से भाग देंगे तो हमारा अठारह आ जाएगा। जो पैटर्न यहाँ फॉलो हुआ है वो यहाँ पे भी फॉलो हो रहा है। अब हमको यहाँ पे चेक करना है आंसर क्या आएगा। पाँच को दो से मल्टीप्लाई किया, गुणा किया, दस आया, दस को दो से किया बीस आया, बीस को नौ से किया एक सौ अस्सी आया, एक सौ अस्सी को हम लोग दस से भाग देंगे तो अट्ठारह आएगा, जो कि हमारा किस ऑप्शन में दिख रहा है, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा हो जाएगा सही आंसर। क्या करा है हमने, यहाँ मल्टीप्लाई किया, यहाँ मल्टीप्लाई किया, यहाँ मल्टीप्लाई किया, जो आंसर आया उसको दस से भाग कर दिया, यहाँ मल्टीप्लाई किया, यहाँ मल्टीप्लाई किया, इसको आपस में मल्टीप्लाई किया, जो आंसर आया उसको दस से भाग दे दिया। वैसे यहाँ पे पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, बीस नौ एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी को जब हमने दस से भाग दिया तो हमारा आ गया अट्ठारह, जो कि हमारा ऑप्शन बी में यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। ये हमारे वीडियो का आज का लास्ट क्वेश्चन है। इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको कराया है, अभी पहले जो दो क्वेश्चन थे इसी तरह के थे, तो आपको इस क्वेश्चन को बताना है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर क्या होगा। निम्न में निम्न कौन सा रेखाचित्र निम्नलिखित शब्दों के बीच संबंध को दर्शाता है? फर्नीचर, प्लास्टिक, लकड़ी। ठीक है, आपको बताना है कि फर्नीचर, प्लास्टिक, लकड़ी, इनका आपस में क्या रिलेशन होगा, जो कि हमारा इन दो चारों में से आंसर हमारा कौन सा सही होगा। आपको मैं बता दूं, इसमें से आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा।
आपके लिए बता देती हूँ कि यहाँ पे सी और डी नहीं होगा, ठीक है। आपको सॉल्व करके बताना है कि आंसर ए होगा सही या बी होगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर दीजिएगा और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोज़ वीडियोज़ को ज़रूर देखिएगा, क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching, thank you.